इस वीडियो में हम देखेंगे विजयनगर एंपायर के 300 साल का ग्लोरिया सितिहास और उसके डाउनफॉल की कहानी। हम देखेंगे कि जब नौर्थ इंडिया तीमूर और बाबर के इंवेशन से क्योस में था तब कैसे विजयनगर हर रोज नई हाइट्स को छूते हुए साउथ इंडिया का अंडिस्प्यूटिड किंग्डम बना हुआ था। ये उस विजयनगर की कहानी है जिसके एक राजा कृष्ण देव राय को खुद मुगल एंपरर बाबर अपने दौर के इंडिया का सबसे पावफुल राजा बताते हैं। पॉलिटिकल हिस्ट्री हरी हरा एक किंग्डम के फर्स्ट रूलर बने जिन्होंने होयसला टेरिट्री को एनेक्स किया। 1356 में बुकार आया ने उन्हें सकसीड करते हुए मदुराई सल्तनत का डिस्ट्रक्शन और विजयनगर का पूरे सदन पैनिंसुला में एक्सपैंशन किया। लेकिन विजयनगर के लिए ये सब इजी नहीं था। तुगलक्स के बाद डेली सल्तनत का डिकलाइन तो हुआ लेकिन डेकन में बहामनीज सल्तनत ने अपना इंडिपेंडन्स डिकलेर कर दिया और काफी तेजी से पावफुल होने लगा। बहामनीज विजयनगर के नौधन अमबिशन्स के सामने सबसे बड़ा अप्स्टिकल थे। इनकी राइवल्री बुक्का के दौर में शुरू हुई जो एक सेंचुरी तक चलती रही। राइवल्री फर्टाइल तुंग भद्रा दौाब, कृष्णा गोदावरी डेल्टा और कुंकन को लेकर थी। दौाब और डेल्टा की लड़ाई उनकी फर्टिलिटी की वजह से थी। लेकिन कुंकन की लड़ाई हॉर्सेज को लेकर थी, जो कैवल्री के लिए इंपोर्टन्ट थे। बहामनीज ने नौर्थ से आने वाले हॉर्सेज को ब्लोक कर दिया। और इसलिए वेस्ट एजिया के साथ होने वाले हॉर्स ट्रेट के लिए फेमस कुंकन का गुआपोर्ट विजयनगर के लिए काफी क्रूशल हो गया। कई सालों के इनकन्क्लूसिव राइवल्री के बाद जैसे ही देवराया वन 1404 में पावर में आये तुंग भद्रा दुआब को लेकर स्ट्रगल एक नए विगर के साथ स्टार्ट हुआ। लेकिन वारंगल और बहामनी के बीच हुई एक पुरानी ट्रीटी ने सदन इंडिया का बैलन्स अव पावर बदल कर रख दिया था। जिसकी वजह से 1408 में देवराय को बहामनी सुल्तान फिरूस शाह बहामनी के हाथों एक humiliating defeat face करनी पड़ी। देवराय को compensation के लिए अपनी बेटी की marriage फिरूस से करनी पड़ी। और डावरी में बनकापुर की territory भी देनी पड़ी। लेकिन कुछी सालों बाद देवराय को revenge का मौका मिला। रेड़ी किंडम में एक session को लेकर confusion के चलते देवराय ने diplomatic maneuvering करके वारंगल के साथ एक treaty sign की और रेड़ी किंडम को आपस में डिवाइड कर लिया। विजय नगर की इस diplomacy की वजह से balance of power फिर बदल गया और 1420 में देवराय ने फिरोज को defeat करते हुए पुरानी territories recapture कर ली। 1425 में देवराय 2 पावर में आये जो संगम dynasty के सबसे powerful ruler थे। Portuguese traveler नूनीज बताते हैं कि श्री लंका, पेगू और मलया के kings भी देवराय 2 को tribute पे करते थे। इनके रूल में विजय नगर में कई reforms हुए बहमनीज की main power उनके Muslim archers और cavalry की वजह से थी। इसलिए देवराय 2 ने कई capable Muslims को जागीर दी और अपने soldiers को उनके अंडर archery की training दी। इसके अलावा strong cavalry का organization भी हुआ। अगले और सबसे ज्यादा important ruler तुलुवा dynasty के कृष्ण देवराय हुए जो 1509 में थ्रोन पर आये। ये बाबर के contemporary थे। कृष्ण देवराय के दौर में विजयनगर की prosperity अपने zenith पर थी। और Domingo Pace जब हांपी का comparison रोम से कर रहे थे। तब यहां कृष्ण देव का ही rule था। पेस बोलते हैं कि कृष्ण देव एक able military general भी थे जो battle को front से lead करते थे और अपने injured soldiers का ध्यान personally रखते थे। इसलिए कृष्ण देव ने तुंग भद्रा दुआब के जगड़े को फिर से जिन्दा करते हुए। उडिसा के गजपती और बाहमनीज के successor state बीजापूर सल्तनेत पर बड़ी victories पाई। कृष्ण देव के दौर में Portuguese की इंडिया में entry हो चुकी थी जिनके governor Alba Q कृष्ण देव के काफी अच्छे relations थे। पॉर्चुगीज ने कृष्ण देव को military aid भी दी जिसके बदले में उन्हें भटकल fort बनाने की permission मिली। लेकिन historians का opinion है कि ये कृष्ण देव की सबसे बड़ी weakness थी कि वो Portuguese danger को underestimate करते रहे। कृष्ण देव की greatness के कई और reasons थे। उन्हें historians the great builder भी बोलते हैं। उनके द्वारा constructed एक enormous tank को Domingo Pais अपनी book Chronicle of the Vijayanagar Kings में a great architectural wonder कहते हैं। उनके रूल में Vijayanagar Temple आकिटेक्चर भी अपनी mature phase में था। जब towering Raya Gopuram, Shri Salem Temple complex के कुछ parts, विरुपाक्षा Temple का pillar hall etc. का construction हुआ। राया Gopuram, Vijayanagar का unique innovation था और ये temples का royalty gateway था। ये इतने magnificent थे कि temples की main shrines उनके सामने बौनी लगने लगी थी। एकम बारंथा temple का 188 feet tall southern Gopuram सबसे massive है जो कृष्णदेव ने ही बनवाया था। कृष्णदेव के rule को historians golden age of literature भी बोलते हैं।